ग्रीव साध साध सब नेक हैं आप आपनी ठोरे जो सत लोक ले जावेंगे वो साधू कोई औरे अब क्या बताते हैं सब्द महल में सिद चोबीसा हनस बिछोड़े बिशिवे बीसा अब पर भू पाकी गया लाखों लोग अजानों लोग पर संसक होगे वो फिर बगवान बन जाता है तो वो भगवान बन गया तो बगवान तो एक के रहेगा दूसरा बन ही नहीं सकता तो परमातमा दूर हो जाता है कहते हैं ये सिद्धियां जो आपके अंदर मान बढ़ाई पैदा कर देती हैं बगवान से दूर कर देती हैं हनस को बिछोड देती है बिछोड जाता है बगवान से दूर चला जाता है सब्द महल में सिद्चोबीशा हन्स बिछोड बिश्वेवीशा मैंने कती पक्कम पका सत परती सत जीव का नास करती है भगवान से दूर कर देती है इसे दियां की दो चौदर है एक सिद्धी सुर्देव मिलावे एक सिद्धी मन वित्ती बतावे एक सिद्धी हो पौन सरूपी एक सिद्धी हो वे अनुरूपी एक सिद्धी निश्वा सर जागे एक सिद्धी सेवक हो आगे एक सिद्धी सुर्गा पुर धावे एक सिद्धी सब गट छावे एक सिद्धी सब सागर पीवे एक सी दी जो बहु जुग जीव है एक सी दी जो उड़े आकासा एक सी दी पर लोकेबासा एक सी दी कष्ट तन जारा एक सी दी तन हंस नियारा एक सी दी जल डूब न ला जाई एक सी दी जल पैर न लाई एक सी दी बहु चोले धारे एक सिद्धी नीतत विचार है एक सिद्धी पांचोंतत नीरम एक सिद्धी हो बजर शरीरम एक सिद्धी पी वै नहीं खाई एक सिद्धी जो गुप्त छुपाई एक सिद्धी बर्मंड चलावे एक सिद्धी सब नाद मिलावे एता खेल खेलारी खेले सोहंहंसा परगटबेल है चोबीसा कुना मनचाव है सोहंसा सब्दातीत कहाव है प्रासिधी पूरण पट्रानी सत लोग की कहो निसानी सत लोग सुक्सा गरपाया सत गोरो भेद कबीर लखाया परमहंस देखो परवाना जन कैता दास गरीब दिवाना अब क्या बता है कि एक सिधी मन विर्थी बताव है कि मन के अंदर आप ने के सोच रखा है तो हम कहते हैं ये सिधीयां आमेन की ओ सकता नहीं एक सिधी निस्वासर जाग गए एक सिधी सेवक हो आग गए एक सिधी दिनरात जागने की प्राप्त हो जाती है और हम बगती अजातम ग्यान से इतने दूर है अजातम ग्यान हीन है हम हम जरा से भी किसी संत या भगत में उट पटांग सा देख लेते हैं उसके साथ चिपक जाते हैं पर भावित हो जाते हैं एक गाओं है खेडी दमकन गौहना के पास दास के वहाँ मामा जी है तो वहाँ देखा वहाँ कथा सुने उनकी एक डेरा बना हुआ गिसा पंतियों का आदन्य गिसा साहिब जी को परमेश्वर कबीर देव जी आकर मिले थे और उन्होंने फिर परमात्मा से प्राप्त ग्यान को लिपी बज भी किया है कुछ वाणी भी बोली है उन्हीं का एक सिस्थ था तो उन्होंने उस अपने अदन्य गिसादा साहिब जी की सिस्थ हो गया लेकिन वचन नहीं माना उसने अपने इसाब से हट योग करता रहा नेकी राम नाम था उनका नेकी राम जी उसने सिध्धी प्राप्त कर ली हट योग करके दिन राद सोवे नहीं वो उस गाओं में आके बैठ गया बनी में और साधू रूप में एक लंगोट बांद्रावसम्यों अब धूत रूप में बैठ गाओं के नगर के लोग जाते हैं देखते हैं कि मारा तो दिन राद सोता नहीं एक न देख्या फिर छुपके देख्या देखते रहे दस दिन बीश दिन पत्तिस दिन देखा कि सचमुच ये कभी सोता ही नहीं इस से बात पर वावित होगे और उड़ा बना दिया उसका असरम गाट दिया लटे बता ना सोगे के उगया पर किला टूटी है ना सोनते हैं ये सिद्धी प्राप्त कर ली इसी से महतमा पाक गया ना जण कितनों को और पर बाद कर गया तो कहते हैं एक सिद्धी निस्वासर जाग गया एक सिद्धी सेवक हो आ गया एक ऐसी सिद्धी होती है कि एक समय संतना साधना की इनके पिछले पुन साथ होते हैं वो ही बक्ती के लिए घरगाम छोड़ के जाते हैं बिना ग्यान का और इनके पिछले पुन डिपोजिट होते हैं उपर तो ये कोई ऐसी सिध्धी कर लेते हैं तो इन ही की पुनों से उनको वहाँ सर्वेंट मिल जाते हैं अध्धात्मिक सर्वेंट ये प्रेत रूप में सामने खड़े हो जाते हैं आकर के और इन से फिर वो अपने किसी को किसी में प्रवेश करा देते हैं फिर वो दुखी होते हैं तो वो कहते हैं वहां लेकर चलो फिर वह आठी अपपे फिर वो ठीक कर दिते हैं इस तरह के विप इनके जाड़ फूख का धंदा चलता है तो कहते हैं एक सिद्धी सब सागर पी वै एक सिद्धी जो बहुत जुग जीव है एक सिद्धी कष्ट तन जारा एक सिद्धी तन हनस नियारा एक सिद्धी जल डूब न जाई है एक सिद्धी ऐसी है कि जल का उपर के चला जा डूब बनी जैसा भी आपको बताया था उसने ये सिद्धी कर रखी थी एक सीधी ऐसी है कि जल के अंदर प्रवेस करके बाहर आओगे तो सुखे पैर मिलेंगे जल उनका टचली होता एक ऐसा ही रोतक जिले के अंदर अब उसाइद सोनीपत में आगया सिसाना गाओं है रोतक से सोनीपत रोड़ खुरकोदा साइड में उस सिसाना गाओं में योगी इसाइपनती था हो भी ये सारे उस नेकी राम की बरांस बनगी फिर वो आगए थी उसको पास एक सिद्धी थी कि वो तलाब में जा करके वापस आ जाता है तो पैरों का गार्या और जल नहीं लगता इस सेदब पर वो उपाय की गया है और देख और रोड़ का उपर इतना बड़ा स्रम गाड रख है उसका उसको नारण मातमा करें लागे नाम कुछ होड़ था उसका तो परमातमा लास्ट में ये कहते हैं कि एक सिद्धी बहुत चोले दार है कई रूप बना लेते हैं वहां भी देख्या वहां भी देख्या तो कहते हैं ये भी विर्थ है चोबी प्रमेश्वर जी के पास वो प्रासिद्धी है प्रासिद्धी माने सब सिद्धियों की मा यानि पूरा सटोक सटोर असंक सिद्धी मालिक के पास है यहां इस काल के पास अश्ट सिद्धी है उनली आठ सिद्धी है और यह बगवान बता रहे हैं कि हमारा हमने जो आपको मंतर सतनाम दे रहे हैं चोबीस सिद्धी आ जाएंगे आप में लेकिन ये आपकी सत्रू होंगी जब परियोग करन लाग गेता है आप जैसे बगत दो तिन वर्स आपको नाम लिए हो जाएंगे और आप किसी को आशिरवाद देन लग जाओगे न उसको लाबन लग जागा आपसे लेकिन आपकी बगती का नास हो जागा तो ऐसी गलती नहीं करना भूल के भी हैं आप देखते हो कई गाओं में जाड़े लाते हैं उससे कुछ रहत मिल जाती है वो पिछले जनम का पुनकर्मी प्राणी है कभी सज्दी साद ना की थी उसने बगती और वो कुछ डिपोजिटीप रह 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 रही बलाग रह नास करन जाड़े लाला के और फिर वो गदा बनेगा उसका फिर वो किसके जाड़े लाओगा कुमार लाओगा जाड़े उसके लट मारेगा कमेर पर तो पुनातमों इशाद्धातम ग्यान को समझना पड़ेगा शब कर्मों से प्रीचीत होना पड़ेगा महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jakatgururampalji.org संत रामपाल जी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं इन पर संत रामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541 यफिवार थास but अैज व det ऊड़ी है को इन शिख्षा की जानमा फिख्षा केंद्र का पता करें इन पता का पता का इन जाओवार्दर का आज बशुल प्सानान् ज्टाने विए संपर्वार्दर का